लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें किला एक बommenतों से क्रेंगें से का ऩ।एफिंग करें और आइकन करीन लेटे से nearby क्योंदे친 ओमृडें अल्सक्राइब करें Прिल्डविवन सेय alभी घंट को सब्सक्राइब करें वो इन्हें आएएब करेंगें आइकन को सब्सक्राइब करें हुआ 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 हर बात की एक हज होती है इस्पेक्टर साहब भारत एक प्रजात अंतर देश यहां पुलिस की धानली नहीं चल सकती क्या हक है आपको मेरे इन आद्मियों को पकड़के यहां बुलाने का अच्छा यह शहर के सारे चड़े हुए बदमाश तुम्हारे आद्मी है इस शहर का हरा आद्मी मेरा है क्योंकि मैं एक सोशल वर्कर हूं बेगुनाहों की मदद कर है यह अच्ड़े शादी की मैना मेरा फर्द्व है यह सब शरीफ आद्मी है यह यह बदारी लाल जो जो चलाता है यह है कि यह मुखतार अहमत जो शराब की बत्टी लगाता हैakes ten शर्फीला सिर्वाइश घंदा करता है और यह हैं श्रीमान केश औरा une जो अन लोगों के हाथ पाउ तोड़ते हैं जो कल्स पे 5% महिवारत सूद नहीं देपाते हैं और ये है कूल कलंग, कूल नाशक मगरिन का नाम है कूल भूशंग जो चरस गांजा और कोकीन का व्यापार करते हैं ये है जेब कत्रों के सरदार श्रीमान रगू राय जी और ये हैं जान की दास काला व्यापार में नमबर एक हो सकता है, इन मेंसे किसी ने खून भी किया हूँ कैसा खून, किसका खून खून तो सबका लाल होता है जगन सेट, इस वक्त मैं स्वरगिये इंस्पेक्टर विजय शुकला के खून की बात कर रहा हूँ विजय शुकला का खून तो टाइगर ने किया था, तुम छूट बोलते हो, थाबित कीजे, पहले ये बताए कि आप इन लोगों को छोड़ते हैं या नहीं हर्गेज नहीं, तो मदालत में इनके जमानत की अप्लिकेशन करो, जैसाइब, बंद कर दो इन सबको कि अिर अहीं, तो मैं बहुंग सबको फज दून सबको कर दो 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 कर कर दो हुआ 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 ह varit झाल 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 डाइड हाँ हाह में कि अल्लो मामों जी तो नहीं है पास होने गर्में गई है अब मैं मैं में मैं को बला के लाता हूं कारो अब बता मन्ना तुम असा आदमी को पहचान सकते हो या नहीं सवसक्ति ही यह गार हो एवल को कई अब लॉट पिंगने कुस्या वाह इस व्यूश है कि में chemicalिया आदे वाहिए उनके बारे में तुम्यूश को सब कुछनी कुछ बिमा अभी तुम्हें चेरए। अगर इसके दिल से डर निन निकाला गया तो इस इंदगी भर पूर जिल के जिएगा चोड़ देशेए नहीं मैंसे नहीं से चोड़ूंगी तुम यासे चलिजाओ भाईया जुदू अब बोल इस मुझे नहीं मालूम यह कॉन था वो कैसा आदमी था मुझे नहीं मलूँ नहीं पताओ नहीं तो जान से मार डालूँगा बताओ मेरे मम्मे को मार डालेगा क्या मार डालेगा कौन मार डालेगा वह जो मुझे उठा कर लेगा था डरो मत बेटा तुम्हारे मम्मी मेरी बहन है और किसी की हिम्मत है मेरे होते हुए तुम्हारे मम्मी को हाथ भी लगा बताओ कौन था वो एक गोरा साथ भी था उसके बड़े बड़े मुझे दी कि अगरा साथ में जरा गोर से देखो मन्हां इन में से कोई है नहीं वो भी नहीं वो भी नहीं वो भी नहीं कि अगर कि अगर कि अगर मेरे सेंट था बूर दिसम्बर को तुम कहां था अच्छी कि याद नहीं तो मुस दिन को कभी बूल नहीं सकते हैं मेरा नाम मंगल पांडे है और तुम इस अधिरे कमरे में बेल को लगे ले हो मैं तुम्हारे बदन के हर जोड से उस आदमी का नाम पूछ कर रहूंगा आहे हैं ऐगा है कोंधा तो पौछ यह वर कर दो यकांत अगी है तो यहां तो मत नहीं से था मैंने कुछ निया साद मैं सच कह रहा हूं बहुत कि हुत्प्वच्छी नहीं जानते हिर व्यद्धאת नहीं पहुत पहुत भूआ कि एंटे नहीं जान淆 को mant Kne boiling हम लाइट्स जगन सेथ इस्पेक्टर मंगल पांडे में सुचित को गिफ्ता कर लिया है हम जानते थे के एक में एक दिन यहो के रहे वैसे मंगल पांडे बहुत उश्यार लड़का है लेकिन कभी कभी जुर्वत से ज्यादा ही हुश्यारी कर जाता है और किसी चीज़ की जाती बुरी होती है अगर सुचित ने कुछ पक दिया तो तो क्या घजब हो जाएगा हम साप का मंतर जानते हैं तब कहीं जा के बिच्छो की बिल में हाट डालते हैं पहचाना इस घर को देख गोर से देख ये टाइगर का घर है जो इंस्पेक्टर विजय शुक्ला के खून से नागदार हुई थी और यहां से इंस्पेक्टर विजय शुक्ला के शरीफ और बेगुना खून की महक आज भी आ रही थी मैंने किसको नहीं किया मैंने किसको नहीं मारा मैं कहता हूं तो जोट बोल रहा हूं तुमने यहीं से चुपकर इंस्पेक्टर विजय शुक्ला को मारा था और अब इस चुर्म में तुझे फासी होता है हुआ है मैं अखिला हुआ है हुआ है मैं झाल नहीं हुआ है आप मज़र शुर्ति के मैं भी अब कर अधिर्या अब प्रें बहुंद भाग कर कहा जागा शाले बता देंगे सच वर ना तरे बदन की एक घटी तो डालोगा पहाल है मताताँ साव दो, बटाथो, लेका था बच्छा मोस ओड़ गया था, बच्छा मैनोट है, लेकिन कदल मेनने लेकिया, तब पर किस न गया था, बटाथो, सार, बटाथो, सार, बटाथो, सार! करें करें कर दो कर दो जगन सेट, तो तुम ही वहां से भाग कर आया हूँ, जिस तरह से तुम्हें सुर्जीत को मारा है एंसुटर वेजय भी उसी तरह से मारा तो इसका मतलब यह हुआ कि इंस्पेकटर वेजय के कल ऑव तुम ही हो, आज तो मेरे हाथों से नहींद सकते हैं आप आप पानून के ठेकेदार जुरूर हैं, लेकिन किसी नहत्ते पर गोली नहीं चला सकते। गर अफ़तार करके फास ही तो दिलवा सकता हूँ। सरकारी वर्दी पहन कर आपने जो इज़त कमाई है, आप उसे इतनी आसानी से गवाना पसंद नहीं करेंगे। और आपकी बेवा बहन जो आपकी पूजा करती है, आप उसकी मिगाहों में अपनी इज़त गवाना पसंद नहीं करेंगे। क्यों बगता हो। बगता नहीं, अर्ज करता हूँ इंस्पेक्टर मंगल पांडे और टाइगर। फिलहाल मेरी बातें तुम मानोगे। और बाकी लोग इंस्पेक्टर मंगल पांडे और टाइगर की उंगलियों के निशानात मिलाकर देखेंगे। और वो भी मानेंगे। इससे तो तुम अपनी जेब में ही रखो। और अगर तुम ये समझते हो के मुझे गोली मारकर ये किसा खत्म कर दोगे। तो ये तुम्हारी भूल है। क्यूंके मेरे और भी आदमी हैं जो पुलीस को असलियत का पता बता देंगे। इसलिए बेहतर ये है कि तुम मेरी बात मानो। तुम्हारी इज़त भी बढ़ेगी और माल भी मिलेगा। वरना स्पी साहब को किसी वक्त भी तुम्हारी असलियत का पता चल सकता है। एक बात तुम भी गोर से सुन लो जगन सेट। मैं तुम्हे छोड़ूगा नहीं। अरे बेटे मैं तुम्हे कहा छोड़ रहा हूँ। अब तुम्हारा और मेरा जनम-जनम का साथ रहेगा। लेकिन एक बात तुम भी गोर से सुन लो। वर्दी तुम सरकार के पहनोगे और हुक्म मेरा मानोगे। समझे। वरना पिछली दफ़ा तुम बच गए थे। अब के नहीं बचोगे।